बाबा और मेमे एक जंगल में बाबा बकरी और उसका मेमे मेमना रहता था वे रोस पानी पीने नदी के नारे जाया करते थे वहाँ शेर, भालू तथा अन्य जानवर भी पानी पीने आते थे बकरी तथा मेमने दोनों ही डरते डरते उधर जाते थे एक दिन जब वे पानी पीने जा रहे थे तो बाबा ने अपने मेमने से कहा अरे मेमे, मेरी एक बात याद रखना क्या मा? मेमने ने बीच में ही टोक कर पूछा यही कि कोई भी मुश्किल घड़ी आनी पर कभी भी खबराना नहीं बहादुरे से उस मुसीबत का सामना करना ठीक है मा, मैं यह बात याद रखूंगा मीमे बोला, दोनों नदी के नारे पहुँच कर पानी पीने लगे तभी वहाँ पीछे से एक भालू आ गया भालू ने कहा वाह, आज तो पानी के साथ खाना भी यही मिल गया बापा और मीमे घबरा कर सोचनी लगे के आख कैसे बचा जाए मीमने को मा की बात याद थी उसने भालू से कहा भालू भाई, आपका मूँ तो धूल से सना हुआ है पहले मूँ तो साफ कर लीजिए फिर हमें खा लेना भालू ने सोचा अभी तो मैं मिट्टी में लोट कर आया हूँ सच ही तो है अगर ऐसे गंदे मूँ से इन्हें खाऊंगा तो मिट्टी मेरे मूँ में जरूर आएगी वह बोला तुम दोनों यहीं रुको मैं मूँ धोकर अभी आता हूँ भालू जैसे ही मूँ धोने के लिए नदी की ओर जुका मेमनी ने पीछे से उसे नदी में धक्का दे दिया और अपनी मा के साथ तेजी से जंगल की तरफ भाग गया इस तरह अपनी सूच बूच से उसने अपनी और अपनी मा दोनों की जान बचाई बच्चों, इस संसार में मनुष्य अत्वा पशुपक्षे सभी के जीवन में कभी न कभी विपत्ती आती ही है ऐसी मुश्किल समय में हमें हताश होकर धैरी नहीं खोना चाहिए हमें ऐसी मुश्किल समय में हिम्मत से उसका सामना करना चाहिए यदि हम मुश्किलों का सामना हिम्मत और बुध्धी विवेक से करेंगे तो हमारी विजय अवश्य होगी